जैसा कि आप लोग सब जानते हैं कि CSK और RCB के बीच 23 मार्च को एक बड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा और दोनों ही टीम बहुत ही खतरनाक है तो आज हम आपको IPLK के एक ऐसे ही रोमान्चक मेच के बारे में बताने वाले हैं जो 12 अप्रेल 2012 को चन्ने सुपर किंग और रोयल चलेंजरस बेंगलूर के बीच खेला गया था इस मुकाबले में इतना रोमान्च पेदा हुआ था कि दस्गों की सांसे रुख गई थी इस मुकाबले में टोस जीत कर पहले बल्ले बाजी करते हुए रोयल चलेंजरस बेंगलूर ने 20 अबर में 205 रोनों का बड़ा लक्स खड़ा कर दिया था 206 रोन के बड़े लस्के सामने चन्नाई की सुवाद बहती खराब रही और 30 रोनों के मामली स्कोर पर उसके दो विकिट पवेलियन लोट गए लगातार गिरते बिक्तो के बीच चन्नाई ने अपने स्कोर को भी बढ़ाया और 18 ओबर में चाल बिकिट के नुस्कान पर चन्नाई की टीम 163 रन तक पहुँच गई चन्नाई की टीम को जीतने के लिए अंतिम 12 गेंदों में 43 रन की आसकोता थी किर्किट पंडितों को लगने लगा कि चन्नाई की टीम अभी इस मेज को नहीं जीत पाएगी लेकिन किर्किट को नमुनकिन का खेल कहा जाता है और इस खेल में अगली ही गेन पर कुछ भी हो सकता है और ऐसा ही चन्नाई की टीम ने किया चन्नाई की टीम ने 19 ओवर में 28 रंग ठाउंग दिये मगर अब भी चन्नाई को जीत के लिए अंतिम ओवर में 15 रंग की जरूत की अंतिम ओवर में एक अद्बूत चमतकार हुआ चन्नाई के बल्लेबाज देविन ब्राबो ने मेच की अंतिम गेंद पर छक्का लगाकर चन्नाई को एतिहासिक जीत दिला दी इस तरह से चन्नाई की टीम ने आखरी 12 गेंदों में 43 रंग बनाकर अद्बूत चमतकार कर दिया आपको क्या लगता है क्या 23 मार्च को होने वाले मुकाबले में CSK और RCB के बीच फिर से एक बार सांसे रोग देने वाला रोमान चक मेज देखने को मिलेगा आप अपनी राइक कमेंट करके जूर देख वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब करें